दोस्तों रोयलन फिल्ड की तरफ से जो सबसे आदा बिकने वाली बाई है आज भी वो है क्लासिक 350 जिसको बहुत सारे लोग पसंद करते हैं हाला कि यह बात अलग है कि कहीं सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको क्लासिक 350 का नया मोडल पसंद नहीं आता जादा एक केटेगरी है पुलट 350 की जिसमें कि आती है स्टंडर 350 जिसके की बहुत सारे दिवाने हैं और जिनको प्यॉर बुलट वाली फिलिंग चाहिए बहले ही काफ़ी सारे चेंजिस हो चुके ही समय के साथ साथ लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको सिर्फ Standard 350 यानि की Bullet 350 की कवाली पसंद आती है ऐसे में एक भाई कैसी है जिसको हम देखते ही नहीं और वो कितनी important है कितनी value for money है और अगर आप कोई भी Bullet लेना चाह रहे हैं इस समय तो यह वीडियो बहुत ही जरूरी है आपको देखना बहुत चोटी सी वीडियो है जरूरी जानकारी दूँगा इस वीडियो में तो दोस्तों बने रही है मेरी साथ चैनल मेरा जरूर सस्क्राइब कर देगा और जो टेलिगराम गूरूप है उसको भी आप जरूर जोइन करने link description में दिया गया है उसका अब देखे दोस्तों यह दो category की मैंने अभी बात करी classic 350 और standard 350 जिनके specifically लोग हैं जो इनको लेना पसंद करते हैं चाहिए वो नए वाली अब आ रही हो वो भी चाहिए पुराणी जो आती हो वो भी लेकिन दोस्तों ऐसे में एक जो मोडल है उसकी तरफ किसी का दियान नहीं जाता या जाता भी है तो बहुत कम जाता है वो है पुलट 350 ES ES मतलब electric start अब यह जो बाइक है इस समय पे सफसे बैस्ट बाइक है मेरे हिसाफ से लेने के लिए वो क्यों है वो मैं आपको बतायता हूं देखें बहुत सारे मेरे सस्क्राइबर्स ऐसे हैं जिनका कहना यह है कि जो क्लासिक 350 जो पहला मोडल आ रहा था वो बहुत बढ़िया था समझ सकता हूं मैं बहुत सारे लोगों को कोई चीज परसंद आती है बहुत सारे लोगों को कोई चीज परसंद आती है अगर मैं अपनी भी बात करूं तो क्लासिक 350 जो पहला मोडल आ रहा था उसका लुक्स मुझे बहुत अच्छा लगता था इंजन से मुझे कोई शिकारत नहीं है जो भी नए वाली आ रही है टेकिन कहीं सारे लोग ऐसे जिनको वही पुराना इंजन अच्छा लगता था ऐसे में एक चीज जो स्टेंडर को क्ला बहुत ही बढ़िया बार बतायता हूं इस समय पे ये बाइक आपको उत्तर प्रदेश में सिर्फ 187,000 रुपीस की ओन रोड की बने मिल जाएगी बिना किसी एसेटीज के तो कीमत के साथ से बहुत ही वैल्यू फोर मनी है बाकी सभी चीजे अगर सिर्फ ग्राफिक्स को में चेंज कर दो टैंक के उपर तो लगभख सभी चीजे चेंज है थोड़ा बहुत इंजन में कलर काला अगयरा का रखा है यह थोड़ा चेंज है लेकिन सेल्प के साथ में जिसको बुलट की फिलिंग चाहिए और जो अपनी पुरानी क्लासिक 350 को मिस कर रहा है उसके लिए य अगर आप सोच रहे हैं कि पराने वाली क्लासिक 350 है वो वापीस आ जाएगी या वह इंजन हो आ जाएगा तो मैं आपको एक बात बता दू किलियर किलियर कि beloition क्या बिल्कुल भी नहीं एक शीmm theo कम पहें आप यह सोच के देखे कि यह इस समय पे सेल्फ कि साथ में कोई बी एपको इस कीमत में मिल जाएगी तो सीधी बात है ऐसी कोई भी समय बाइक नहीं आरी रेट्रो मोडल में जो कि आपको इस चीमत में मिल जाएगी अब बात कर लेते हैं एक जरूरी सूचना की देखे बहुत सारे लोग जो हैं वो मेरे से पूस्ते रहते हैं कि next generation bullet 350 कब आएगी next generation bullet 350 कब आएगी तो दोस्तो ऐसी जानकारी मुझे मिली है कहीं जंगे से कि bullet 350 जो electric start है और जो bullet 350 standard model है उनका stroke धीरे-दीरे कम हो रहा है यह कुछ शोरूम्स ऐसे हैं जिनके पास stroke खतम होने को है और नहीं मिल पारा उनको दूसरा नया stroke नहीं मिल पारा उनको तो अगर आप अभी bullet 350 लेना चाह रहे हैं तो यह best time है बुलट को purchase करने का और अगर आपको self के साथ बुलट चाहिए तो आप बुलट 350 ES बिलकुल ले सकते हैं यह सबसे best time है क्योंकि इसके बाद हो सकता है आपको बुलट 350 इलेक्टिक स्टार्ट या बुलट standard आपको ना मिल तो 1,87,000 रुपीज में आपको यह बाइक मिल रही है इलेक्टिक स्टार्ट की में बात कर रहा हूँ मेरे यह साथ से बहुत ज़्यदा value for money है तो बिलकुल आप इसको purchase करिए और अगर आपकी requirement है self तो बिलकुल इसकी तरफ जाईए मैं बिलकुल भी यह नहीं कह रहा कि आप standard मत खरीदिये जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ जो standard के दिवाने वह standard ही करेदेगा लेकिन self के साथ में अगर bullet आपको चीए तो बिलकुल आप इसको खरी सकते हैं तो दोस्तो यह थी मेरी वीडियो आशा करतों आपको अच्छी लगी होगी चैनल मेरे जो subscribe कर देगा दोस्तो आज के लिए इतना ही जाहिंद टेक क्यार